भारत माता की भारत माता की आप सबको राम राम मेरट की ये धर्ती, क्रांती और क्रांती वीरों की धर्ती है इस धर्ती पर बाबा आउगर धाम उसका आशिर्वाद है इस धर्ती ने चौदरी चरंती जैसे महान सपूत देश को दिये है हमारी सरकार को उन्हें भारत रत्न देने का सवभाग्य मिला है मैं चौदरी साब को आजर पुर्वक स्रद्धानली अर्पित करता हूँ, नमन करता हूँ साथ्यों, मेरेट की इस धर्ती के साथ ही मेरा कुछ अलग ही रिष्टा है आपको याद होगा, दोहजार चवदा में और दोहजार उन्निस में मैंने अपने चुनाव अभियान की शुरुवाद यहीं मेरट से की थी अब दोहजार चुबिस के चुनाव की पहली रेली मेरट में ही हो रही है साथियों, दोहजार चुबिस के चुनाव सिर्फ एक सरकार बनाने का चुनाव नहीं है कौन साउसत बने, कौन न बने, इसका चुनाव नहीं है दोहजार चुबिस का चुनाव विख्षिद भारत बनाने के लिए है दोहजार चुबिस का जनादेश भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्फिक महाशक्ति बनाएगा मैं आपको याद कराना चाहता हूँ जब भारत दुनिया में ग्यारवे नंबर की अर्फिववस्ता था तो भारत में चारों तरब गरीबी थी जब भारत पांचवे नंबर पर पहुँचा तो पचीस करोड देशवासी गरीबी से बहार निकलने में सफल हुए और मैं आपको गारंटी देता हूँ जब भारत दुनिया में नंबर तीन पर पहुँचेगा तो देश में गरीबी तो दूर होगी ही लेकिन साथ साथ एक सामर्थवान शसक्त मध्यंबर्ग देश को नई उर्जा देता होगा आज पुरा देश कह रहा है तीसरी बार तीसरी बार तीसरी बार चार जून चार जून चार जून साथियों मैंने लाल कीले से कहा था यही समय है सही समय है भारत का समय आ गया है भारत चल परा है आज भारत में तेजी से आधुनिक इंफ्रास्टर्टर बन रहा है आज भारत इंफ्रास्टर्टर के निर्मान पर अभूत पुर्वन निवेश कर रहा है आज हर सेक्टर में नव जमानों के लिए अंगिनत नए आउसर बन रहे हैं आज देश की नारी शक्ति नए संकल्पों के साथ आगे आ रही है आज भारत की साथ दुनिया भर में भारत की साथ नई उचाई पर है इतना ही नहीं पूरी दुनिया भारत को भरोसे से देख रही है हमारी सरकार भी तीसरे कारेकार की तैयारी में अभी से जुट गई है हम आने वाले पांच साल का रोड मैप बना रहे हैं नई सरकार मनने के बाद पहले सो दिनों में हमें कौन-कौन से बड़े फैसले लेने हैं इस पर तेजी से काम चल रहा है पिछले दस वर्सों में विकास का जो मॉमेंटम बना वो अब और तेजी से आगे बड़ेगा इन दस वर्सों में तो आपने विकास का ट्रेलर ही देखा है अभी तो हमें देश को बहुत आगे लेकर जाना है भाई और भनो मोदी को आज की पीडी के साथ ही आने वाली पीडियों की भी चिंता है देश की आने वाली पीडियों को पुरानी चुनवतियों में अपनी उर्जा ना खपानी पड़े मैं इसके लिए भी काम कर रहा हूं एंडिये सरकार के दस साल का रिपोर्ट कार आपके सामने है इन दस सालों में ऐसे अनेक काम हुए है जिनको पहले असंभव मान लिया गया था अब आप देखिए अयोध्या में राम लला का भव्य मंदिर बनेगा ये लोगों को असंभव लगता था लेकिन राम मंदिर भी बना है और हर रोज वहां लाखों लोग दर्शन के लिए भी जा रहे हैं और आपने देखा है ब्रिद में कांगना और राधा तो हर बार की तरह भोली खेले ही इस बार अवद में राम लला ने भी खुब होली खेली साथियों हमारे देश में हमारी सेना को बन रैंक बन पैंशन को लेकर भी पहले कितने वाइदे किये गए थे कभी देश में बन रैंक बन पैंशन लागू होगा ये हमारे सेना के जवानों ने आशाथ छोड़ दी थी ये भी असंबव लगता था लेकिन हमने ना सिर्फ बन रैंक बन पैंशन लागू किया बल्कि हमारे देश की सीमाओं की रक्षा करने वाले पूर्वस सहिनिकों को उनके हक का एक लाग करोड रुपे से ज़ादा दिया साथियों तीन तलाग के विरूद एक सक्त कानून भी लोगों को असंबव लगता था आज तीन तलाग के खिलाब ना सिर्फ कानून बन चुका है बल्कि ये हजारों मुस्लिम बेहनों की जिन्दगी भी बचा रहा है लोग सभा और विधान सभाओं में महिलाओं को आरक्षन भी पहले असंबव लगता था लेकिन नारी शक्ती बंदन अदिल्याम आज सच्चाई बन चुका है साथियों जम्मू कश्मीर में आर्टिकल तिन सो सत्तर कभी हटेगा ये भी लोगों को असंबव लगता था लेकिन आर्टिकल तिन सो सत्तर भी हटा है और जम्मू कश्मीर का तेज विकास भी हो रहा है और इसलिए आज लोग बीजेपी के तीन सो सत्तर सिटों का आशिरवाद भी दे रहे हैं साथियों ये मोदी गरीबी से तबकर आज यहां पहुँचा है और इसलिए हर गरीब का दूख हर गरीब की पीड़ा हर गरीब की तकलीब मोदी भली भाती समझता है और इसलिए हमने गरीब की हर चिंता को दूर करने के लिए योजनाय बनाई गरीब को इलाज की चिंता न हो इसलिए हमने पाच लाक रुपिय तक के मुप्त इलाज वाली आईश्मान योजना बनाई गरीब को राशन की चिंता न हो इसलिए हमारी सरकार असी करोड जरुरत मंदों को मुप्त राशन दे रही है जिसको किसी ने नहीं पुछा उसको मोदी ने पूजा है हमने गरीब को सिर्फ ससक्त ही नहीं किया है बल्कि गरीब को उसका स्वाभी मान हमने लोटाया है यह हमारी सरकार है जिसने पचास करोड गरीबों के बैंक खाते खोले यह हमारी सरकार है जिसने चार करोड गरीबों को पके घर मना कर दिये है यह हमारी सरकार है जिसने ग्यारा करोड से ज़्यादा सवचाने बना कर महिलाओं की गरीमा की रक्षा किये है यह हमारी सरकार है जिसने दाई करोड से ज़्यादा गरों में बिजिली कनेक्शन दे कर उनके जीवन से अंधेरा दूर किया है भाई और बहनों बीते दत वर्ष देश में माताओं बहनों बेटियों के लिए सुविदा, सुरक्षा और सम्मान के रहे है आने वाले पाथ सार नारी शक्ती की शम्रुद्धी के होने वाले है देश में करोडों, बहनों बेटियों को हमने पहली बार उद्यमी बनाया उनके लिए फोज के दूसरी नोक्रियों के दरवाजे खोल दिये पुलीस हो या फिर अर्दसाइनिक बल हो इसमें आज बेटियों की संख्या दो गुने से अधिक हो चुकी है मुद्रा योजना ने करोडों बेहनों को पहली बार अपना बिजनेश चुरू करने का संबल दिया है पिछले दस वर्सों में दस करोड बेहने स्वयम सहायता समुहों से जुड़ी है इसे गाउं के हमारी बेहनों को अतिरिक कमाई होने लगी है और मोदी का सपना भी है और मोदी की गारंटी भी है अब देश की तीन करोड महिलाओं को ये मोदी की गारंटी सुन लीजिए और दो अजार उन्तीस में मेरे से हिसाब भी मांग ले रहा ये मोदी की गारंटी है तीन करोड महिलाओं को लखपती दीदी बनाने पर काम कर रहा है साथियों नमोड्रोम दीदी योजनाभी गाउं में बहनों का भाग्य बदलने जा रही है इसके तहट महिला स्वयम सहायता समूह को आदुनिक ड्रोन दिये जा रहे है ये ड्रोन हमारी खेती का भविश्य बदलने वाले है खेती का काम आसान करने वाले है जब गाउं की बेटियां ड्रोन पाइलट बनेगी तो उनका गवरों भी बढ़ेगा उनकी कमाई भी बढ़ेगी और किसानी भी सरल हो जाएगी साथियों बीते दस वर्षों में देश ने देखा है कि ब्रस्टा चार के खिलाप कितनी बड़ी लड़ाई हमने शुरू की है हमने सुनिशित किया है गरीब का पैसा बीच में कोई और नहड़ पाए हमारी सरकार ने कागजों से दस करोर फर्जी लाबारती हटाए अब हरार हो जाएंगे पहले ऐसी सरकार चलती थी जिसका जन्म नहीं हुआ ऐसे लोगों के नाम पर पैसे जाते थे ऐसे दस करो नाम हताने की मोदी ने हिम्मत की है और ऐसा करके हमने आपके देश वासियों के पौने तीन लाग करोड रुपिये गलत हाथों में जाने से बचाये हैं लेकिन भाई और बहनों मैं ब्रस्ताचार पर कारवाई कर रहा हूं इससे कुछ लोग बौखला गए हैं वो अपना आपा खो बैटे है और मेरे प्यारे देश वासियों मैं कहता हूं मोदी की गारंटी कहती है में मोदी का मंत्र है ब्रस्ताचार हटाओ वो कहते हैं ब्रस्ताचारी बचाओ ये चुनाव इन दो खेमों की लराई है एक खेमा एंडिये का जो ब्रस्ताचार हटाने के लिए मैदान में है दूसरा वो खेमा जो ब्रस्ताचारियों को बचाने के लिए मादान में फैसला आपको करना है क्या ब्रस्ताचारियों को बचाना है क्या ब्रस्ताचारियों को बचाना है क्या ब्रस्ताचारियों को बचाना है ब्रस्ताचार जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए ब्रस्ताचार हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए ब्रस्ताचार खतम होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए और इसलिए भाईयों मानों जम्मोदी पूरी ताकत से ब्रस्टा चार के खिराप लड़ाई लड़ रहा है तो इन लोगों ने मिलकर एक इंडी गठ बंदन मी बना लिया है इनको लगता है कि मोदी इन से डर जाएगा लेकिन मेरे लिए मेरा भारत मेरा परिवार है मेरा भारत मेरा परिवार है मैं अपने देश को ब्रस्टा चारियों से बचाने के लिए जो कर्दम उठाए जा रहे है उनके खिलाब एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रही है और इसलिए बड़े बड़े ब्रस्टा चारी आज सलाखों के पीछे है सुप्रिम कौर्ड तक जमानत नहीं मिल रही है और इसलिए कई बड़े बड़े ब्रस्टा चारियों को कौड के चक्कर रगाने पड़ रहे हैं और इसलिए पूरे देश में आपने टीवे पे देखा होगा कहीं बिस्तर के नीचे से नोटों को डेर निकल रहे हैं कहीं दिवारों से नोटों के डेर निकल रहें और अब ये पी तो मैंने देखा बॉसिंग मशीन में नोटों के डेर थे साथियों मैं ब्रस्चाचारियों पर सिर्फ कारिवाई ही नहीं कर रहा लेकिन मेरे देखवासी मेरी बात समझ लीजिए मेरी गारंटी है इन ब्रस्चाचारियों ने इन बेइमानों ने जिसका धन लूटा है उद्धन को मैं लोटा भी रहा हूँ कॉंग्रेस की सरकार के दोरान गरीबों का छोटे निवेशकों का बेंकों का हजारो करो रुप्य हड़प लिया गया था आपको खुसी होगी साथियों हमने ब्रस्चाचारियों की संपती जब्त करके सत्रा हजार करो रुप्ये कितने सत्रा हजार करो रुप्ये कितने कितने सत्रा हजार करो रुप्ये से ज़ादा मैंने उन जिनके पैसे गए थे उनको वापिस लोटा दिया है जिनका पैसा गया है उनके पैसे वापिस मिले इसके लिए मैं लगातार काम कर रहा हूँ इडी ने जो संपती जब्त की है और अगर रेकोर्ड मिलता है ये जिसके पैसे हैं उसी से पैसे गए हैं तो मोधी आपके पैसे वापिस दिलवाने के लिए जी जान से लड़ने वाला है और मैं आज मेरट की धर्ती क्रांतिकारियों की धर्ती वीरों की धर्ती से ब्रस्चाचारियों को साप साप कह रहा हूँ ब्रस्चाचारी कान खोल के सुन ले ये मोधी पर चाहे कितने भी हम ले करे ये मोधी है रुकने वाला नहीं है ब्रस्चाचारी चाहे कितना ही बड़ा क्योणा हो एक्षन होगा जुरूर होगा जीतने देश को लुटा है उसे लोटाना ही पड़ेगा ये मोधी की गारंटी है साथ्यों मेरट की इस धर्ति का बेश की अखनता और एकता से बड़ा रिष्टा रहा है ये स्वतंत्रता सेनानी बीर मंगल पांडे की कर्म भूमी है ये धर्ति दन्सी कोतवाल जैसे शुरूर्वीर की धर्ति है शौर्यकी धर्ति से आज मैं पूरे देश को बताना चाहता हूँ कि कैसे कॉंग्रेस और इंडी एलाइंस देश की अखंडता और देश की एकता को तोड़ते रहे हैं आज ही कॉंग्रेस का एक और देश विरोधी कार्नावा देश के सामने आया है तमिलनाडू में भारत के समुद्री तड़ से कुछ दूर कुछ किलोमेटर दुरी पर शीलंका और तमिलनाडू के बीच में समंदर में एक तापू है एक द्वीप है कच्चा थिवू अलग-लग नाम भी लोग बोलते हैं कच्चा थिवू ये द्वीप सुरक्षा की द्रस्टी से बहुत महत्वफुन है देश आजाद हुआ तब हमारे पास्ता और ये हमारे भारत का अभिन्न अंग रहा है लेकिन कॉंग्रेस ने चार-पांच दसक पहले कह दिया कि ये द्वीप तो गैर जरूरी है फाल्टू है यहाँ तो कुछ होता ही नहीं है और ये कहते हुए मा भारती का एक अंग अजाज भारत पर ये कॉंग्रेस के लोगों ने इंडिय अलाइक के साथियों ने मा भारती का एक अंग काट दिया और भारत से अलग कर दिया बेश कॉंग्रेस के रवये की कीमाथ आज तक चुका रहा है भारत के मचवारे मचली पकड़ने के लिए समंदर में जाते हैं तमिल नाडू के हैं केरल के हैं पुडी चेरी के हैं तेलंगरा के हैं आंदर के हैं इस द्वीप की तरफ जाते हैं तो इन्हें गिरपतार कर लिया जाता है उनकी बोड को कबजा कर लिया जाता है ये कॉंग्रेस के पाप का परिणाम है कि हमारे मचवारे आज भी सजा भुगत्ते चले जा रहे हैं और कॉंग्रेस पार्टी इतनी बड़ी उनकी पाप के जब बात आती है तो कॉंग्रेस की बोलती बंद हो जाती है डीम के जैसे दल जो कॉंग्रेस के साथ ही है वे भी मुँपे चाला लगा करके बैठ जाते हैं आप मुझे बताईए क्या ऐसा इंडी गड़ बंदन जिसने माप भारती का टुकड़ा करके दे दिया क्या ऐसा गड़ बंदन देश हीत में कोई फैसला ले सकता है क्या देश का भला कर सकता है क्या देश को एक रख सकता है क्या साथियों इंडी गड़ बंदन वाले ना देश के जवानों का हित्स हो सकते है ना ही देश के किसानों का हित्स हो सकते है ना ही देश के मचवारों का हित्स हो सकते है किसानों से नफ्रत करने वाले इंडी गड़ बंदन ने चौधरी चरण सीजी को भी उचीत सम्मान नहीं दिया जब चौधरी साथ को भारत रत्न पर संसद में चर्चा हो रही थी तब इंडी गड़ बंदन ने पार्लामेंट के अंदर जो किया वो पूरे देश ने देखा है जब हमारे छोटे भाई जैन चौधरी संसद में चौधरी चरण सीजी के भारत रत्न के सम्मान को ले करके बोलने के खड़े हुए तो उनकी आवाज को रोकने की कोशिश की गई बाई जैन चौधरी को अप्मानिस करने का प्रयास किया गया कॉंग्रेस और सपा को देश के किसान इस छेत्र के लोगों की गर गर जाकर के माफी मागनी चाहिए और यहां का एक रागरिक कभी भी कॉंग्रेस सपां जैसे उनके साथियों को कभी भी माफ नहीं कर सकते हैं साथियों चौजरी साम ने अपना जीवन किसानों के इस समरुद्धी के लिए समर्पित किया था हमारी सरकार भी किसानों के कल्यान को सर्वोच्च प्रास्विक्ता देते हुए काम कर रही है यहां तो इतनी बड़ी अनाज मंडी है यहां की गूर की मंडी सारे देश में जानी जाती है आप भूले नहीं होंगे कि कैसे आप गन्ना किसानों को परिशान किया गया था गन्ना किसानों के हजारो करोड रुपिये बकाया होना सामान ने बात हो गई थी चीनी मिलों को धनादर बंद किया जा रहा था कोडियों के भाव बेचा जाता था मोदी ने किसानों के साथ हो रही ये सारी हेरा फेरी बंद करा दी है साथियों, हम गन्ने की खेती को चीनी और गुर तक सिमित नहीं रखना चाहते हम देश की हर गन्ना बेल्ड को देश की उर्जा बेल्ड भी बनाना चाहते गन्ने से बनने वाले इसे नौल से गाड़ियां चले इसके लिए देश बर में काम हो रहा है दस वर्ष पहले सिरफ 40 करोल लीटर इथेनौल बनता था आज 500 करोल लीटर इथेनौल का उत्पादन हो रहा है इथेनौल की खरीद बढ़ने से दस साल में लगबग 70 हजार करोर रुपिये देश के किसानों को मिले है साथियों हमारा निरंतर प्रयास है कि किसान की लागत कम और लाबधिक हो इसलिए PM किसान सम्मान रिपी के जरिये UP के किसानों को हजारो करोर रुपिये की बदद की गई है 500 करोर रुपिये तो उससे भी जादा अकेले मेरट के किसानों को मिले है आज उरिया की जो बोरी दूसरे देशों में तीन हजार रुपिये तक में मिलती है वही बोरी हम किसानों को सिरफ तीन सो रुपिये में भी तिन सो से भी कम कीमत में दे रहे है आप सभी किसानों की बंदारन की समत्या को दूर करने के लिए भी बीजेपी सरकार ने बड़ा कदम उठाया है हम दे दुनिया की सबसे बड़ी बंदारन योजना की शुरुवात की है इसके तहट देश में दो लाग से ज़ादा गोदां बनाए जा रहे हैं हमारी सरकार मिलेट्स स्री अन्न के लिए जो अभ्यान चला रही है उसका भी बड़ा फाइदा छोटे किसानों को मिल रहा है भाई और भेनों एंडिये सरकार आपके पैसे बचे इद्धिशा में लगातार काम कर रहे हैं हमने कम बिजली से जादा रोसनी देने वाले एलीडी बल्की योजना बढ़ाए इसे गरीब और मद्लमवर के बिजली बिल में हजारो करोड उप्य बचे अब हम एक नई योजना लेकर आए और मैं तो चाहूंगा इस छेत्र के लोग इस योजना का बड़पूर फाइदा उठाए हमारी नई योजना है पी-एम सूर्यगर मुप्त बिजली योजना इसके तहत आपके गर का बिजली का बिल जीरो फ्री बिजली हर परिवार को मिलेगी इस योजना अब योजना क्या है गड़की छट पर सोलर प्लांट लगाने किये लगबग 75,000 रुपिये तक सरकार मदद करेगी कुछ हपते पहले योजना शुरू हुई है अब तक एक करोण लूप जुड़ चुके है और मैं वादा करता हूँ चुनाव सबापत होने के बाद सरकार बनते ही मैं इस काम को और तेज करने वाला हूँ ताकि आपका बिजली का बिल जीरो हो जाए साथ यो ये बाज़पा सरकार है जिस पूरे खेत्र में विकास को नई उचाई पर ले जा रहा है देश का पहला नमो भारट ट्रेन कोरिडोर दिली से मेरट तक बना है आज मेरट जिले से होकर तीन अलग-अलग एक्स्प्रेसे गुजर रहे हैं मेरट मेट्रो पर भी तेजी से काम चल रहा है हमारा मेरट परेट कोरिडोर से भी कनेक्तेड है यहां मेजर ज्यांचन स्पॉर्ट यूनिवर्सिटी बन रही है मेरट एक बड़ाएजुकेशन हब भी बन रहा है जिस प्रकार का इंफ्रासेक्टर मेरट में बन रहा है उससे यहाँ हर्ट पकार के छोटे बड़े उद्योग कार विस्तार होगा नव जमानों के लिए रोजगार के नए आउसर बनेंगे साथियों इस रेली में बीजेपी के कायर करता होने आर एल्डी के कायर करता होने NDA के हमारे सभी साथी दलों ने भारी मेहनत की है बहुत मजबूत उम्मिद्वार खड़े किये है हमारे अरून गोविल जी राजकुमार सांगवान जी राजकुमार सांगवान जी संजीव बालियान जी बाइट चंदन जी प्रदिप चौदरी जी हमारे इन साथियों को भारी मतों से विजयी बनाने के लिए मैं आप सबसे प्रार्षना करने आया हूँ और इसलिए बैठ सकते हैं इसलिए 19 अपरिल 26 अपरिल को आप गर्मी कितनी क्यों न हो बोट डालने के लिए जुरू निकलना है बोट डालेंगे न और ऐसे भी डलवाएंगे न गरगर जाएंगे न आपका वोट विख्षिद भारत के लिए होगा आपका वोट देश हित्में और बड़े निर्णे के लिए होगा और इसलिए आप मेरे साथ बोलिए आप सब मेरे साथ बोलिए विख्षिद भारत के लिए 400 पार विख्षिद भारत के लिए 400 पार गरीबी से मुक्ति के लिए, युवाओं को नए अवसर के लिए, नारी ससक्ति करन के लिए, किसानों की समरुद्भी के लिए, ब्रस्ताचारियों को जेल बेजने के लिए, साथ क्यों, आप मेरा एक काम करेंगे, करेंगे, ऐसे नहीं हाथ उपर करके बताईए, मेरा एक काम करेंगे, ये मेरा परसनल काम है, करेंगे, चुनावाला काम नहीं है, करेंगे, फक्ता करेंगे, मेरा काम बहुत छोटा सा है आप गर-गर जाना और हर गर जाकर के कहना महारे मोधी जी मेरत आये थे और मोधी जी ने आपको प्रणाम भेजा है मेरा प्रणाम गर-गर पहुचा दीजिए मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद